Everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज हम बात करेंगे जाति सिद्धांत के प्रतिपादक के बारे में। जो जाति व्यवस्था है उसमें कई थिंकरों ने अपने अपने सिद्धांत दिए हुए हैं। तो कुछ जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं वो मैं लेके आई हूँ इस वीडियो में, तो उसी से उसी से रिलेटेड हम डिस्कस करेंगे और कुछ इनसे रिलेटेड वे भी जानेंगे कि ये जो सिद्धांत हैं ये एग्ज़ाम में पूछे भी जाते हैं। जो यदि आप पीजीटी का एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, तो इस तरीके से क्वेश्चन उसमें बन जाता है। यदि नेट की तैयारी कर रहे हैं तो इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन वो बनते हैं वो आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो please subscribe my channel and press the bell icon for the notification. Any query any suggestion तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए, हमारा जो है जाति सिद्धांत के प्रतिपादक परंपरागत सिद्धांत जो है, परंपरागत सिद्धांत तो जाति व्यवस्था के आधार पर किसने दिया है? मजूमदार ने दिया है परंपरागत सिद्धांत। राजनीतिक सिद्धांत जाति के आधार पर किसने दिया है? अब्बो डुबोए ने दिया है। ठीक है। जाति धार्मिक सिद्धांत जो जाति के आधार पर धार्मिक सिद्धांत दिया गया है होकार्ड एंड सोनार्ट ने दिया है। और व्यवसायी का जो सिद्धांत है, व्यवसाय व्यवसायिक जो सिद्धांत है जाति के आधार पर नेसफील्ड ने दिया है। प्रजाति सिद्धांत रिजले ने दिया है। और ये आधार किसके हैं? जाति सिद्धांत के। जाति व्यवस्था के आधार पर जो सिद्धांत प्रतिपादित किए गए हैं वो सिद्धांत हैं ये। ठीक है। आदिम संस्कृति का सिद्धांत, आदिम संस्कृति का हट्टन जी का है, आदिम संस्कृति का सिद्धांत है। टोटमवाद का सिद्धांत गिलबर्ट ने दिया है, जिसको हमारे जो थिंकर हैं दुर्खीम जी, इन्होंने फॉलो भी किया है। ब्राउन जी भी हैं जो मानव शास्त्री, इन्होंने भी इस टोटमवाद को माना है। ठीक है। गुप्त उद्योग धंधे का जो सिद्धांत है स्लेटर का है, स्लेटर का है। गुप्त उद्योग धंधे का सिद्धांत स्लेटर का है। और भौगोलिक सिद्धांत जो दिया है राइस ने दिया है, राइस जी ने। ठीक है। तो ये थे हमारे जो इम्पोर्टेंट thinkers और उनसे रिलेटेड जो थ्योरीज हैं वो। I hope आपके लिए वीडियो अच्छी और हेल्पफुल रही होगी। और इसी तरह वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्रेस कर लें बेल आइकन को। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Thanks for watch.